नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel all exam guide group पर। दोस्तों आप देख रहे हैं फ्री GK का practice set paper. Latest exam pattern पर प्रैक्टिस सेट पेपर सॉल्व किया गया है, सेट किया गया है। चेक करिए क्या ये क्वेश्चंस आपसे बन रहे हैं। अगर आपका ये सेक्शन पूरा तैयार है तो जाहिर सी बात है आपसे सारे क्वेश्चन बनेंगे। फ्री वीडियो है, पूरा देखिएगा, अपने ग्रुप में ज़रूर शेयर करिएगा और अच्छा लगे वीडियो तो लाइक करिएगा। चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहला प्रश्न ये रहा स्क्रीन पर। हल्दी घाटी का प्रसिद्ध युद्ध किस वर्ष हुआ था? हल्दी घाटी का प्रसिद्ध युद्ध किस वर्ष हुआ था? तो राइट आंसर हो जाएगा 1576 में हुआ था। ऑप्शन नंबर सी इस प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा। हल्दी घाटी का प्रसिद्ध युद्ध 1576 में हुआ था। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन युग्म गलत है? यहां पर राइट आंसर क्या हो जाएगा? इनमें से कौन सा युग्म गलत है? सही उत्तर हो जाएगा तो युग्म इनमें से महाराणा प्रताप मारवाड़ से संबंधित हैं, ये गलत है। ऑप्शन नंबर सी इस प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा। राइट आंसर है युग्म गलत इनमें से कौन सा है? तो महाराणा प्रताप मारवाड़ ये युग्म गलत है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अगला प्रश्न, 28 मई अठारह सौ सत्तावन की रात्रि को राजस्थान के किस स्थान पर सेना ने विद्रोह किया था? 28 मई अठारह सौ सत्तावन की रात्रि को राजस्थान के किस स्थान पर सेना ने विद्रोह किया था? तो सेना ने नजीराबाद में, ऑप्शन नंबर सी यहां पर सही उत्तर हो जाएगा, नजीराबाद में विद्रोह किया था, सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अगला प्रश्न, निम्नलिखित युग्मों में से कौन सा गलत है? क्या उत्तर हो जाएगा इस प्रश्न के लिए? इनमें से कौन सा गलत है? राइट आंसर, तो राइट आंसर हो जाएगा आमेर राज्य की स्थापना 967 में, ये आंसर गलत है, ये युग्म गलत है। ऑप्शन नंबर ए यहां पर सही उत्तर हो जाएगा, ये गलत है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अगला प्रश्न क्या है, किस कछवाहा शासक ने अपनी पुत्री का विवाह सम्राट अकबर से किया था? कौन से कछवाहा शासक ने अपनी पुत्री का विवाह सम्राट अकबर से किया था? तो राजा भारमल ने अपनी पुत्री का विवाह अकबर से किया था। राइट आंसर हो जाएगा इस प्रश्न के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अगला प्रश्न, कालीबंगा का उत्खनन निम्न में से किस सिद्धांत, किस विद्वान के निदेशन में हुआ है? कालीबंगा का उत्खनन जो है किस विद्वान के निदेशन में हुआ है? राइट आंसर हो जाएगा तो कालीबंगा का उत्खनन हुआ है श्री बीबी लाल के निदेशन में। ऑप्शन नंबर सी इस प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा, राइट आंसर है। अगला प्रश्न देखते हैं। क्वेश्चन है, कालीबंगा के अवशेषों में किस लिपि का प्रयोग किया गया है? सही उत्तर क्या है? कालीबंगा के अवशेषों में कौन सी लिपि का प्रयोग किया गया है? सही उत्तर क्या है? तो कालीबंगा के अवशेषों में सैंधव लिपि का प्रयोग किया गया है। राइट आंसर हो जाएगा सैंधव लिपि का प्रयोग किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अगला प्रश्न क्या है? ये रहा स्क्रीन पर क्वेश्चन है आपके सामने, यहां पर सही उत्तर हो जाएगा सैंधव लिपि। अगला क्वेश्चन है आपके सामने, कालीबंगा सभ्यता के अवशेष राजस्थान के किस जिले में प्राप्त हुए हैं? क्या उत्तर हो जाएगा? कालीबंगा के अवशेष राजस्थान के किस जिले में प्राप्त हुए हैं? तो कालीबंगा राजस्थान के हनुमानगढ़ जिले में प्राप्त हुए हैं। ऑप्शन नंबर बी सही उत्तर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, सवाई जयसिंह ने जयपुर की स्थापना कब की थी? क्या उत्तर हो जाएगा? सवाई जयसिंह ने जयपुर की स्थापना कब की थी? तो राइट आंसर हो जाएगा 1727 में सवाई जयसिंह ने जयपुर की स्थापना की थी। राइट आंसर हो जाएगा 1727 में, option number C. Next question देखते हैं, बांतारी फुलवारी के लेखक कौन हैं? क्या उत्तर हो जाएगा? बांतारी फुलवारी के लेखक कौन हैं? सही उत्तर क्या है इस प्रश्न के लिए? राइट आंसर तो बांतारी फुलवारी के लेखक विजय दान देथा हैं। ऑप्शन नंबर सी इस प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा। बनी ठनी चित्र जिसे भारतीय मोनालिसा कहते हैं किस चित्र शैली में लिखी बनी जाती है ये? राइट आंसर क्या है? बनी ठनी चित्र जिसे भारतीय मोनालिसा भी कहते हैं किस चित्र शैली में है ये? तो बनी ठनी चित्र शैली जो है किशनगढ़ शैली में है। ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अगला प्रश्न, शेखावटी क्षेत्र में कौन सा नृत्य होता है? क्या उत्तर हो जाएगा? शेखावटी क्षेत्र में कौन सा नृत्य होता है? तो शेखावटी क्षेत्र में गीदड़ नृत्य होता है। राइट आंसर हो जाएगा इस प्रश्न के लिए गीदड़ नृत्य होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, तेरहपंथी शाखा के संस्थापक कौन थे? तेरहपंथी शाखा के संस्थापक कौन थे? तो तेरहपंथी शाखा शाखा तेरहपंथी शाखा के संस्थापक Bhikam ji Oswal, option number A यहां पर सही उत्तर हो जाएगा। राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, बृहत्तर राजस्थान संघ में सिरोही कब सम्मिलित किया गया था? राजस्थान में सिरोही को कब सम्मिलित किया गया था? तो 26 जनवरी 1950 को राजस्थान में सिरोही को सम्मिलित किया गया था। राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, संयुक्त राजस्थान की स्थापना कब हुई थी? क्या उत्तर हो जाएगा? संयुक्त राजस्थान की स्थापना कब हुई थी? तो सही उत्तर हो जाएगा संयुक्त राजस्थान की स्थापना 18 अप्रैल 1948 को हुई थी। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी इस प्रश्न के लिए सही उत्तर है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, भारत में संगठित कृषक आंदोलन सर्वप्रथम कहां पर प्रारंभ हुआ था? तो भारत में संगठित कृषक आंदोलन सर्वप्रथम जो है बिजौलिया से प्रारंभ हुआ था। ऑप्शन नंबर डी इस प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा। राइट आंसर है बिजौलिया आंदोलन सर्वप्रथम प्रारंभ हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, राजस्थान का शिमला किस स्थान को कहा जाता है? राइट आंसर क्या है? राजस्थान का शिमला किस स्थान को कहते हैं? तो माउंट आबू को राजस्थान का शिमला कहा जाता है। राइट आंसर हो जाएगा। राजस्थान के किस जिले में वर्षा का वार्षिक औसत सर्वाधिक रहता है? राइट आंसर क्या है? राजस्थान के किस जिले में वर्षा का वार्षिक औसत सर्वाधिक रहता है? तो झालावाड़ प्रश्न का सही उत्तर है। वार्षिक औसत सर्वाधिक रहता है झालावाड़ का। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अगला प्रश्न, राजस्थान में सर्वाधिक नदियां किस संभाग में हैं? सही उत्तर क्या है? राजस्थान में सर्वाधिक नदियां किस संभाग में हैं? तो कोटा संभाग में राजस्थान में सर्वाधिक नदियां हैं। सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, राजस्थान का सबसे प्राचीन क्षेत्र कौन सा है? राइट आंसर क्या है?
राजस्थान का सबसे प्राचीन क्षेत्र कौन सा है? तो जो पहाड़ी भाग है राजस्थान का सबसे प्राचीन क्षेत्र है, सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, टेथिस सागर के अवशेष वर्तमान राजस्थान में कहाँ पर पाए जाते हैं? टेथिस सागर के अवशेष वर्तमान राजस्थान में कहाँ पाए जाते हैं? तो सांभर में पाए जाते हैं। ऑप्शन नंबर सी इस प्रश्न के लिए सही उत्तर है। रेगिस्तान का सबसे संपन्न जिला कौन सा है? राइट आंसर, रेगिस्तान का सबसे संपन्न जिला कौन सा है? तो गंगानगर जिला इस प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा, सबसे संपन्न जिला है। अगला क्वेश्चन, कौन से प्रदेश राजस्थान की उत्तरी पूर्वी सीमा निर्धारित करते हैं? सही उत्तर क्या हो जाएगा? कौन से प्रदेश राजस्थान की उत्तर पूर्वी सीमा निर्धारित करते हैं? तो उत्तर पूर्वी सीमा पंजाब और हरियाणा निर्धारित करते हैं। ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर सही उत्तर हो जाएगा, राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, राजस्थान का सर्वाधिक भाग कैसा है? राजस्थान का सर्वाधिक भाग कैसा है? तो रेगिस्तानी भाग है राजस्थान का सर्वाधिक। अगला क्वेश्चन देखते हैं, राजस्थान का आकार किस प्रकार का है? राइट आंसर क्या हो जाएगा? राजस्थान का आकार किस प्रकार का है? तो विषम कोण चतुर्भुज के आकार का है। ऑप्शन नंबर डी इस प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, राजस्थान का क्षेत्रफल भारत के कुल क्षेत्रफल का कितना प्रतिशत है? राजस्थान का क्षेत्रफल भारत के कुल क्षेत्रफल का कितना प्रतिशत है? तो दस दशमलव चार एक प्रतिशत। ऑप्शन नंबर ए इस प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा। राजस्थान का कुल क्षेत्रफल भारत के क्षेत्रफल का दस दशमलव चार एक प्रतिशत है, राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है, किस जिले की सीमा पंजाब से नहीं मिलती है? इनमें से क्या उत्तर हो जाएगा? इनमें से कौन से जिले की सीमा पंजाब से नहीं मिलती है? तो बीकानेर जिले की सीमा पंजाब से नहीं मिलती है। राइट आंसर। डूंगरपुर बांसवाड़ा का प्राचीन नाम क्या है? तो डूंगरपुर बांसवाड़ा का प्राचीन नाम बागड़ है। ऑप्शन नंबर सी इस प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, इंदिरा गांधी नहर के योजनाकार कौन थे? इंदिरा गांधी नहर के योजनाकार कौन थे? तो Kanwar Sen. Option number A इस प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा। कंवर सेन इंदिरा गांधी योजना के योजनाकार थे। राइट आंसर। गा, गांधी नहर बांध किस नदी पर है? तो गांधी सागर बांध किस नदी पर है? तो गांधी सागर बांध जो है ये है आपका ऑप्शन नंबर चंबल नदी पर। ऑप्शन नंबर डी यहाँ पर सही उत्तर हो जाएगा। और ये आपका सरप्राइज क्वेश्चन है, रंगभूमि किसकी रचना है? इसका आंसर आप कमेंट बॉक्स में शेयर करें अगर आपको पता है तो। चैनल पर अगर आप नए हैं, इस प्रकार के वीडियो प्रतिदिन प्राप्त करना चाहते हैं तो ज़रूर चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन ऑन करके रखें जिससे नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। वीडियो फ्री है, अपने ग्रुप में ज़रूर शेयर करें और अच्छा लगा हो तो लाइक ज़रूर करिएगा। अगले वीडियो में फिर से मिलेंगे, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो।